देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जैसे कि एसक्यूएल का टेबल होता है हमारा, उसमें हम डिफाइन करते हैं कि इसका डेटा टाइप क्या है, इस फील्ड का डेटा टाइप क्या है। उसी तरह से हम Elasticsearch में भी कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं mapping. कि Elasticsearch में कोई एक इंडेक्स है, इंडेक्स में एक डॉक्यूमेंट है, तो उस डॉक्यूमेंट्स के जो फील्ड्स हैं उनका डेटा टाइप क्या है, ठीक है। तो mapping का मतलब है defines how documents and their fields are stored and indexed. It essentially describes the data structure of the documents, including a data type of fields and how they should be analyzed. ठीक है, दोनों चीजें करता है। ये आपको बता देगा कि डेटा टाइप क्या है किसी भी फील्ड का। टेक्स्ट है, डेट है, इंटीजर है, डबल है, ये सब पढ़ेंगे डेटा टाइप्स भी हम, ठीक है ना। और साथ के साथ ये भी आप वहां पर मेंशन कर सकते हैं कि भाई इस फील्ड को किस तरह से एनालाइज करना है, समझ रहे हैं। लास्ट से लास्ट वीडियो में हमने एनालाइजर पढ़ा था, या फिर लास्ट वीडियो में पढ़ा था, मेरे को याद नहीं, ठीक है। एनालाइजर में हमने देखा था कई तरह के एनालाइजर होते हैं। तो यहाँ पर, तो यहाँ पर हम मेंशन कर सकते हैं कि इस फील्ड को किस तरह से एनालाइज करना है Elasticsearch को, ठीक है। जैसे कि आपके सामने एक डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, ठीक है, जल्दी से फटाफट से एक बार देख लेते हैं। नाम है, मूवी का नाम है, रेटिंग दे रखी है, बजट दे रखा है, डायरेक्टर दे रखा है, डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और तीन हमारे एक्टर्स दे रखे हैं, उनकी उम्र भी दे रखी है नाम के साथ, ठीक है। तो एक मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ ऑब्वियसली कि इसकी शक्ल कैसी होगी, ठीक है। mapping करने जा रहे हैं तो इसकी शक्ल कैसी होगी डेटा टाइप्स की, ठीक है। घबराना नहीं है देखकर, तो ये है, ठीक है। कैसे करना है ऑब्वियसली देखेंगे, ठीक है, आसानी से करेंगे इसको, आराम से, है ना। लेकिन अभी देखेगा यहाँ पर पुट की कॉल है, आपने इंडेक्स का नाम दिया और फिर रिक्वेस्ट बॉडी दे दी किवाना में ना, किवाना में लिखेंगे ऑब्वियसली। अच्छा, अब mapping सबसे पहली बात हमने कह दिया कि देखिए हम mapping डिफाइन करने जा रहे हैं, तो मैपिंग्स पहले लिखती है, फिर उसके अंदर एक फील्ड है प्रॉपर्टीज, ठीक है, mapping then properties. अब प्रॉपर्टीज में सारी कथा लिख दीजिए, ठीक है भाई। उसमें एक नेम फील्ड है, उसका टाइप क्या है, रेटिंग है, उसका टाइप क्या है, बजट है, उसका टाइप क्या है, डायरेक्टर। अब डायरेक्टर जो है देखिएगा यहाँ पर डायरेक्टर क्या है, डायरेक्टर एक नेस्टेड ऑब्जेक्ट है। तो अब डायरेक्टर नेस्टेड ऑब्जेक्ट है तो हम डायरेक्टली तो नहीं लिख सकते हैं, तो उसके लिए एक जेसन दी हमने, उसके अंदर एक और प्रॉपर्टीज फील्ड दी, उसके अंदर हम डायरेक्टर की कथा लिखेंगे, नाम क्या है और ईमेल क्या है, समझ रहे हैं बात को। अब क्योंकि डिस्क्रिप्शन में क्या है, रूट का पार्ट है, ठीक है, तो हमने डायरेक्टली लिख दिया। अच्छा, एक्टर्स देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे टाइप नेस्टेड लिखा हुआ है, ठीक है। ओवरऑल हमने समझ लिया है, ठीक है। हाँ, थोड़ा थोड़ा हमें आइडिया हो गया है, हमें कुछ आइडिया पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा हम समझ गए हैं कि हाँ भाई ऐसे करते हैं, मैपिंग्स होती है कुछ, ठीक है, उसके अंदर प्रॉपर्टीज लिख देते हैं और प्रॉपर्टीज में सारी फील्ड्स की कथा लिख देते हैं, भाई इसका ये टाइप है, इसका ये टाइप है, ठीक है। डिटेल में जाएंगे बाद में जब हम प्रैक्टिकली करेंगे। अच्छा भाई, अब एक बात बताइए, जब Elasticsearch ये सारा काम खुद ही कर रहा था, हमने देखा था, हमने इंडेक्स किए थे कुछ डॉक्यूमेंट्स, तो खुद ही कर रहा था वो सब, भाई ये टेक्स्ट है, ये लॉन्ग है, ठीक है, ये फलाना है, ऐसे। तो इस सब की कथा की आवश्यकता क्या है, क्यों कर रहे हो ये सब, फालतू का टाइम है क्या? ऐसा नहीं है, ठीक है ना। इसके फायदे हैं, बताता हूँ, देखिएगा। While dynamic mapping can be helpful for quickly getting started with Elasticsearch, dynamic mapping यानी कि जो खुद से करता है वो, एंड हैंडलिंग अननोन फील्ड्स, ठीक है भाई, हाँ कह रहा है कि मैं हाँ डायनामिक mapping जो है वो बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यूज क्यों कर रहे हैं explicit mapping? Explicit mapping is essential for data control, consistency and optimizing the search performance. It allows us to define the schema that best fits your data and ensures that Elasticsearch behaves as expected, even as your data evolves over time. कह रहा है देखिए, एक्सप्लिसिट mapping से आप कंट्रोल में हो जाओगे, कल को कोई आके कुछ उल्टा सीधा डेटा पटक नहीं सकता। आपने किसी नंबर को लिखा हुआ है इंटीजर, ठीक है, और फिर कल को आके किसी ने डाल दिया स्ट्रिंग डाल दिया, किसी ने फ्लोट डाल दिया, ठीक है, तो उसको एरर आनी चाहिए, तभी तो कंसिस्टेंसी मेंटेन होगी, समझ रहे बात को। तो इसीलिए हम एक्सप्लिसिट mapping करते हैं, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल दूंगा जब क्लियरली समझ में आएगा कि हाँ भाई एक्सप्लिसिट mapping जो है ना उसकी जरूरत है। अच्छा पहले देखते हैं टाइप कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, समझ रहे बात को, टाइप कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे अगर आपने नहीं दिया है, Elasticsearch को एक्सप्लिसिटली नहीं बताया आपने कि ये जो फील्ड है उसका टाइप यही होगा, तो टाइप कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं फ्यूचर में। Elasticsearch doesn't need to spend resource, हाँ भाई आपने कुछ दिया है डेटा, ठीक है, अब डायनामिकली मैप कर रहा है वो, समझ रहे बात को, तो उसको गेस करना पड़ेगा, ऑब्वियसली टाइम लगेगा, रिसोर्स लगेंगे। लेकिन अगर आपने पहले ही, पहले ही बता दिया था उसको जब आप इंडेक्स बना रहे थे कि देखो भाई ऐसी बात है कि ये जो फील्ड है ना उसका डेटा ही होगा, तो उसको गेस करने की जरूरत ही नहीं है, उसको सब पता है, तो टाइम नहीं लगेगा। Explicitly mappings allows you to define validation rules and ensure data integrity during index. हाँ, जो पिछली स्लाइड में बताया था वही लिखा हुआ है। किबाना पे जाते हैं एंड एक इंडेक्स क्रिएट करते हैं जिसका नाम है स्टूडेंट्स, और ऑन द फ्लाई क्रिएट करेंगे इंडेक्स को। साथ के साथ एक डॉक्यूमेंट भी क्रिएट कर लेते हैं जिसका नाम है बंदे का अजय नाम है, एंड एज जो है अजय की वो है 20, ठीक है, क्रिएट हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए हमने इंडेक्स को यहाँ पर ऑन द फ्लाई क्रिएट किया और साथ के साथ एक डॉक्यूमेंट भी उसमें पटक दिया। तो Elasticsearch ने हमारे लिए, हमारे आराम के लिए एक mapping क्रिएट कर दी है, ठीक है। जैसे एसक्यूएल में हमें पहले से ही डिफाइन करना होता है कि ये कॉलम का टाइप ये है, ये कॉलम का टाइप ये है, लेकिन Elasticsearch में जैसे ही आपने पहला डॉक्यूमेंट पटका तो हमारे आराम के लिए Elasticsearch ने समझ लिया उसने कि ये क्या है, टेक्स्ट है, ये क्या है, नंबर है, ठीक है। तो उसको लेकर Elasticsearch ने mapping क्रिएट कर ली है। जैसे एसक्यूएल में स्कीमा होता है, यहाँ पर उसको हम mapping बोल देते हैं। उस mapping को देखने के लिए अपनी आंखों से, उसके लिए है mapping एपीआई। ठीक है, mapping एपीआई से हम किसी भी इंडेक्स की mapping देख सकते हैं। यहाँ पर देखेगा, अगर मैं चलाता हूं तो देखेगा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सेम फोटो है स्लाइड्स वाली, जो कि यहाँ पे फोटो है वही mapping का आउटपुट भी है। लिखा हुआ है मैपिंग्स then properties. ठीक है, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हैं, एज एक प्रॉपर्टी है एंड नेम एक प्रॉपर्टी है। ठीक है, प्रॉपर्टीज तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एज का टाइप क्या है, लॉन्ग है। Elasticsearch ने बाय डिफॉल्ट क्या कहा कि भाई नंबर है तो मैं उसको लॉन्ग में कन्वर्ट कर देता हूं, उसकी mapping जो है ना वो मैं लॉन्ग की बना देता हूं, और ये स्ट्रिंग है तो मैं इसकी टेक्स्ट की mapping बना देता हूं। तो टाइप क्या लिख दिया है यहाँ पे, टेक्स्ट लिख दिया है। Elasticsearch में क्या होता है, अगर कोई टेक्स्ट फील्ड है और उसकी ऑटोमेटिकली mapping कर रहा है Elasticsearch, तो वो टेक्स्ट तो होगा ही, यानी कि इन्वर्टेड इंडेक्स में तो स्टोर होगा ही, लेकिन साथ के साथ वो कीवर्ड भी होगा अप टू दो सौ छप्पन कैरेक्टर्स। ठीक है, यानी कि जो नाम है वो स्टोर होगा इन्वर्टेड इंडेक्स में भी और साथ के साथ डॉक वैल्यूज में भी। ठीक है, एक बार फिर से बता देता हूं, इन्वर्टेड इंडेक्स में सर्च के लिए होता है, डॉक वैल्यूज में सॉर्टिंग एग्रीगेशन वगैरह के लिए होता है। अच्छा, अब देखिएगा यहां पर क्या हुआ है, यहां पर ऑटोमेटिक mapping हो गई है जिसको हम बोलते हैं डायनामिक mapping. हम एक्सप्लिसिट mapping भी कर सकते हैं, यानी कि अपने हाथों से अगर करना है, हमें नहीं चाहिए Elasticsearch की mapping, तो अपने हाथों से भी कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करना चाहते हैं, स्टूडेंट्स में ही खुद से करना चाहते हैं। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम स्टूडेंट को डिलीट कर देते हैं। इसको ना सबसे पहले क्वेरी लिखता हूं इसको, ठीक है, डिलीट कर देते हैं। Then हम अब चाहते हैं खुद से mapping लिखना। पहले क्या किया था हमने, डॉक्यूमेंट जैसे ही पहला डॉक्यूमेंट डाला था Elasticsearch ने ऑटोमेटिकली mapping कर दी थी, लेकिन अब मैं चाहता हूं खुद से क्रिएट करना mapping. तो सिंपल सी चीज है, पुट की कॉल होगी, स्टूडेंट्स लिखूंगा मैं, यहाँ पे लिखूंगा मैपिंग्स, then दूंगा प्रॉपर्टीज, ये सिंटैक्स है इतना। ठीक है, अब यहाँ पर मैं दूंगा फील्ड्स, नेम फील्ड है पहली जो फील्ड होगी, ठीक है, टाइप टेक्स्ट होगा, और एज है सेकंड फील्ड, और उसका टाइप क्या होगा, उसका टाइप होगा इंटीजर मान लेते हैं। ठीक है, कमांड एंटर या फिर कंट्रोल एंटर चलाया, एक्नॉलेज हो गया। अब अगर मैं mapping देखता हूं तो देखेगा एज क्या है, इंटीजर है, जो कि मैंने एक्सप्लिसिटली दी है इसको। ठीक है, और यहां पर देखिए जब डायनामिक mapping हो रही थी, मतलब Elasticsearch खुद कर रहा था, तो टाइप टेक्स्ट के साथ साथ कीवर्ड भी बन रहा था, लेकिन हमने यहाँ पर एक्सप्लिसिटली लिखा है कि सिर्फ टाइप टेक्स्ट ही हो, तो देखो कीवर्ड नहीं बना है ये। ठीक है, डाल देते हैं अजय को, डल गया है, कोई दिक्कत नहीं है, देख भी लेते हैं एक बार। Get students, search, query, match all, चला दिया, आ गया अजय। ठीक है, तो इस तरह से हम अपनी खुद की mapping भी प्रदान कर सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मान लेते हैं एक और स्टूडेंट आया मेरे पास, ठीक है, स्टूडेंट्स डॉक, जिसकी आईडी मान लेते हैं टू है, नेम क्या है, नेम है पीयूष, एज कितनी है, एज है पंद्रह साल, लेकिन यहाँ पर इसने एड्रेस भी लिख दिया है अपना, पीयूष ने एड्रेस भी लिख दिया है नोएडा। ठीक है, चलाते हैं कंट्रोल एंटर कमांड एंटर से, ठीक है ना, क्रिएट हो गया है। अच्छा, अब देखिए, हमने mapping में स्टार्टिंग में नेम दिया था एंड एज दिया था, लेकिन पीयूष ने एड्रेस नोएडा भी लिखा है। तो होगा क्या, एड्रेस की mapping ऑटोमेटिकली बन जाएगी। तो अगर मैं अब गेट mapping एपीआई कॉल करता हूं तो देखेगा यहाँ पर एड्रेस की mapping ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गई है, यानी कि एड्रेस जो है डायनामिकली मैप्ड हो गया है, ठीक है। लेकिन आप चाह रहे थे, जब आपने स्टार्टिंग में यहाँ पर mapping डिफाइन करी थी तो आपका माइंडसेट ये रहा था कि भाई मैं चाहता हूं कि डॉक्यूमेंट की शक्ल जो हो वो ऐसी ही हो, नेम हो और एज हो और कुछ फालतू चीज ना हो। लेकिन यहाँ पर पीयूष ने एड्रेस नोएडा लिख दिया है और वो आ भी रहा है। जब मैं सर्च करूंगा ऑल को ना, ऑल को, तो यहाँ पर सोर्स में वो आ भी रहा है। और क्योंकि ये mapping में ऐड हो गया है, फिर से बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये mapping में ऐड हो गया है और टाइप क्या है इसका, टेक्स्ट है, कीवर्ड में भी, यानी कि इस समय ये इन्वर्टेड इंडेक्स में भी स्टोर हो गया है और डॉक वैल्यू में भी स्टोर हो गया है। फालतू का स्पेस चला गया है, हम नहीं चाहते थे, लेकिन इसीलिए तो एक्सप्लिसिटली हमने डिफाइन करी थी। लेकिन मैं आपको बता दूं, एक्सप्लिसिटली डिफाइन करने से ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर कोई नई फील्ड आती है तो वो डायनेमिकली मैप्ड हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं डायनामिकली मैप ना हो तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको डायनामिक फॉल्स। मैं क्या कर रहा हूं, ध्यान से देखेगा, मैं रूट लेवल पर लिख रहा हूं, फिर से बोल रहा हूं, मैं रूट लेवल पर मैं लिख रहा हूं डायनामिक फॉल्स, ठीक है। पहले काम करते हैं, डिलीट करते हैं स्टूडेंट्स को, फ्रेश क्रिएट करते हैं न्यू mapping के साथ, जहां पर मैं डायनामिक फॉल्स लिख रहा हूं रूट पर, यानी कि ये सभी चाइल्ड प्रॉपर्टीज पर लागू होगा, इस पर भी एंड इस पर भी। इसका मतलब क्या है आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। चलाया मैंने, डायनामिक फॉल्स लिख दिया है मैंने। अब अगर मैं गेट mapping चलाता हूं तो देखेगा डायनेमिक फॉल्स आ रहा है, ठीक है। अजय को इंसर्ट किया मैंने, हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। पीयूष को करने गया, अरे पीयूष भी हो गया है, तो पीयूष भी हो गया है। एड्रेस नोएडा है, mapping में तो था नहीं, है ना, mapping में तो था नहीं, और डायनेमिक फॉल्स भी दिया था हमने, फिर भी क्रिएट हो गया है एड्रेस नोएडा के साथ। अच्छा, क्वेरी मैच ऑल करता हूं तो भी आएगा ये। अच्छा, हुआ क्या है, तो हुआ क्या है, अगर अब मैं mapping एपीआई चलाता हूं तो देखेगा एज की mapping है, नेम की mapping है, लेकिन किसकी mapping नहीं है, एड्रेस की mapping नहीं, समझ रहे, यानी कि एड्रेस मैप नहीं हुआ है, एड्रेस कहीं भी स्टोर नहीं हुआ है, इन्वर्ट इंडेक्स वगैरह में कहीं कुछ नहीं हुआ है, तो हम एड्रेस पर अब सर्च की कॉल भी नहीं चला सकते हैं, ठीक है। अगर मैं अब मैच करता हूं, ठीक है, बेसिकली ये हमने पढ़ा नहीं है अभी तक कि क्वेरी कैसे चला, लेकिन इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि एड्रेस पर हम क्वेरी चलाना चाह रहे हैं नोएडा। अगर मैं करता हूं तो कोई भी हिट्स नहीं आएंगे, क्यों? क्योंकि इन्वर्ट इंडेक्स में है ही नहीं, उसको मिलेगा भी नहीं। लेकिन अगर मैं नेम पीयूष करता हूं तो ऑब्वियसली आ जाएगा। तो हमारा इससे क्या हुआ है, है ना, आगे देखो, हमारा डायनेमिक फॉल्स से क्या हुआ, स्पेस बच गया है, समझ रहे बात को, स्पेस हमारा बच गया है। हम नहीं चाहते थे कि mapping क्रिएट हो किसी अननोन फील्ड की, तो हमने यहाँ पर डायनेमिक फॉल्स करके वो अचीव कर लिया है। अच्छा, ये हमने रूट लेवल पर दी है डायनेमिक फॉल्स। हम क्या कर सकते हैं, हम हम फील्ड लेवल पर भी दे सकते हैं। फील्ड लेवल का मतलब क्या है कि अब नेम की जो सब फील्ड्स होंगी वो मैप्ड नहीं होंगी। अगर फ्यूचर में किसी ने नेम की सब फील्ड्स क्रिएट कर दी हैं तो वो मैप नहीं होंगी। इसका मतलब हो जाएगा फील्ड पर डायनेमिक फॉल्स लिखने का। ठीक है, अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हमने देख लिया है डायनेमिक mapping क्या होती है, हमने देख लिया है एक्सप्लिसिट mapping क्या होती है, हमने देख लिया है डायनेमिक mapping को फॉल्स कैसे करते हैं। एक और चीज, डायनामिक की एक और वैल्यू भी होती है, डायनामिक स्ट्रिक्ट। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब देखेगा, एक काम करते हैं, दिखा देता हूँ, स्टूडेंट्स को डिलीट कर देते हैं, फिर से क्रिएट करते हैं, अजय को डालते हैं, अब पीयूष को डालने की कोशिश करते हैं। देखो पीयूष नहीं डला, क्यों? क्योंकि हमने डायनामिक अब स्ट्रिक्ट कर दिया। अब पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट रिजेक्ट ही हो जाएगा। अब मैच ऑल करते हैं ना तो पीयूष आएगा ही नहीं। समझ रहे बात को? इसने बोला भी है यहाँ पर mapping सेट टू स्ट्रिक्ट। ठीक है, mapping आपने स्ट्रिक्ट बना रखी है तो introduction of new field is not allowed. जो एड्रेस फील्ड आप न्यू दे रहे हो ना वो अलाउ ही नहीं है। ठीक है, तो डायनेमिक के वैल्यू ट्रू हो सकती है जो कि बाय डिफॉल्ट होती है, फॉल्स हो सकती है एंड स्ट्रिक्ट भी हो सकती है। ठीक है, अगर आपको रूट लेवल पर स्ट्रिक्ट नहीं लिखना है और आप चाहते हैं कि भाई नेम के अंदर कोई सब फील्ड ना बनाए, तो यहाँ पर आप नेम के अंदर डायनेमिक फॉल्स कर सकते हैं। ठीक है, तो अब नेम के अंदर अब सब फील्ड्स कोई नहीं बना पाएगा, है ना। डायनेमिक फॉल्स कर सकते हैं या फिर स्ट्रिक्ट कर सकते हैं, कुछ भी कर लीजिए, आपकी इच्छा। ठीक है, हमने देखा कि mapping क्रिएट कैसे करते हैं। अब देखेगा यहाँ पर कुछ कॉम्प्लेक्स चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है टाइप नेस्टेड, है ना, टाइप कीवर्ड भी लिखा है, है ना। जब हम डेटा टाइप्स पढ़ लेंगे जब आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी और। ठीक है, डायनामिक mapping पढ़ लिया, एक्सप्लिसिट mapping पढ़ लिया है, हमने देख लिया है कि भाई क्यों एक्सप्लिसिट mapping हम कर रहे हैं, डायनामिक mapping ऑफ करना हमने सीख लिया है, हमने देख लिया है कि कैसे करते हैं, डायनामिक फॉल्स कर सकते हैं हम रूट लेवल पर भी एंड क्या कर सकते हैं फील्ड लेवल पर भी। और यहाँ पे लिखा है आपके लिए मैंने, if you try to index a document with a new field that doesn't exist in the mapping, Elasticsearch will not reject the document entirely. ठीक है, मैंने आपको बताया था डायनामिक फॉल्स करके कुछ होगा नहीं, सिर्फ mapping क्रिएट नहीं होगी, इन्वर्ट इंडेक्स क्रिएट नहीं होगा उसका, लेकिन इंसर्ट तो हो ही जाएगा, कोई एरर नहीं आएगी। ठीक है, अगर आपने स्ट्रिक्ट कर दिया तो खास आपके लिए मैंने लिखा है, if you set dynamic strict it works differently, the strict setting is not related to dynamic mapping but to document existence. ठीक है ना, when dynamic strict is set at the root level of document, Elasticsearch will reject the entire document. ठीक है ना, तो इस वीडियो में हमने mapping पढ़ा, नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे mapping एपीआई। mapping एपीआई का इस्तेमाल हमने इस वीडियो में भी करा है, ठीक है, लेकिन डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में जाएंगे।